हेलो दोस्तों तो कैसे आप सब लोग? आशा करते हैं कि अच्छे होंगे। तो आप सभी को हमारे तरफ से छठ पूजा की शुभकामनाएं। तो देखिए आज नहा खाया है और मेरा दाल चढ़ा हुआ है और अब मेरा खाना बन चुका है, तो मैं खाना खाने के लिए आ चुकी हूँ। तो यहाँ पर देखिए चावल है, चना का दाल है, तरुआ है, आलू फूल गोभी का सब्जी है, खीरा है, लौकी का सब्जी है। तो आज हम लोग का नहा खा का यही खाना होता है, यही खाना सब खा खाता है नहा खा के दिन, अरवा चावल का भात। और देखिए लौकी का तरुआ, लौकी का सब्जी तो होना ही चाहिए, तो एकदम लौकी का सब्जी तो नियम से एकदम होना ही, और कुछ ना हो लौकी का सब्जी होना ही चाहिए। और इस दिन क्या होता है, लौकी सब्जी बहुत महंगा कर देता है बाजार में, फिर भी कितना महंगा हो लौकी तो लेना पड़ता ही है। एक गिलास पानी। अब मैं खाना लेकर के बैठी हूँ खाने के लिए। तो देखिए अब मैं खाऊंगी नहा खा का खाना। छठ जय छठी मैया, जय जय छठी मैया, जय जय छठी मैया। तो बहुत बड़ा चूहा घुस गया है, उसको किचन में घुस गया है, बहुत बड़ा चूहा। उसको मारने के लिए निकी पूरा डंडा लेकर परेशान है, लेकिन इतना बड़ा चूहा है और डर के अपने खुद ही भाग रहा है। अब मेरा खाना समाप्त हो चुका है, एकदम फुल पेट खाना खा लिए हैं, क्योंकि खाना बनाते बनाते थोड़ा सा लेट हो चुका था। तो।
उसके बाद दोपहर में मन किया थोड़ा सा गरम गरम तरुआ खाने का। तो फिर मैंने क्या किया, बेसन तो बचा हुआ ही था, तेल कढ़ाई में था। तो फिर हम तरुआ छानने के लिए छानने लगे गरम गरम दोपहर में। तो देखिए तरुआ छान रहे हैं। और छठ पूजा का सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ, सबको छठ पूजा अच्छा अच्छा से बीते। आज आज मैं एक छोटा सा मैं आप लोगों को गाना सुना देती हूँ छठ पूजा का। किलबा के पात पर उगल उगल सूरज मल झाके झूके, हे करेली छठ बरतिया से झाके झूके, हे सहेली छठ बरतिया से झाके झूके। किलबा के पात पर उगल सूरज मल झाके झूके, हे करेली छठ बरतिया से केकरा लागी, हे सहेली छठ बरतिया से केकरा लागी। हमरो जे बेट बापा मन ऐसन बेटबा से हुनके लागी, हमरो जे बेट बापा मन ऐसन बेटबा से हुनके लागी, हे करेली छठ बरतिया से हुनके लागी, सहेली छठ बरतिया से हुनके लागी। हमरो जे स्वामी पवन ऐसन स्वामी से हुनके लागी, हे करेली छठ बरतिया से हुनके लागी, हे सहेली छठ बरतिया से हुनके लागी। नारियल के पात पर उगल सूरज मल झाके झूके, नरियल के पात पर उगल सूरज मल झाके झुके। हे करेली छठ बरतिया से केकरा लागी। हे सहेली छठ बरतिया से केकरा लागी। हमरो जे बेटी पवन ऐसन बेटिया से उनके लागी। हमरो जे बेटी पवन ऐसन बेटिया से उनके लागी। हे करेली छठ बरतिया से उनके लागी। हे सहेली छठ बरतिया से उनके लागी। हमरो दिया के पात पर उगल सूरज मल झाके झुके। हमरो दिया के पात पर उगल सूरज मल झाके झुके। हे करेलू छठ बरतिया से झाके झुके। हे सहेलू छठ बरतिया से केकरा लागी। हमरो जे बेटबा पवन ऐसन बेटबा से उनके लागी। हे करेलू छठ बरतिया से उनके लागी। तो आप सभी के लिए, आप सभी को हमारे तरफ से छठ पूजा का हार्दिक शुभकामनाएं। और आप सभी के लिए ये तरुआ छना रहा है। आप लोग सोचिए कि आप लोग के लिए एक छना रहा है। आप लोग तरुआ का स्वादिष्ट तरुआ का आनंद लीजिए और वीडियो ऐसे ही देखते रहिए। और वीडियो देखने के बाद उसमें लाइक सब्सक्राइबर करना ना भूलिएगा, क्योंकि अभी सुबह का चार बज रहा है। इस टाइम हम एडिटिंग कर रहे हैं, क्योंकि सारा दिन बाजा बजते रहता है तो एडिटिंग में गाना का आवाज़ आता है, इसलिए एडिटिंग नहीं करने सकते हैं। सुबह होगा सब गाना बजाने लगेगा तो हम एडिटिंग नहीं करने पाएंगे, तो इसलिए हम सुबह एडिटिंग कर रहे हैं। इसलिए आप लोग लाइक सब्सक्राइबर सब कर दीजिएगा। आप सभी को छठ पूजा का अभिनंदन।
छठ पूजा एक महापर्व है और ये बिहार, बिहारियों के लिए तो बहुत ही भारी पर्व है। विदेश विदेश में भी जा कर के देखिए सब छठ पूजा करता है। छठ पूजा कोई भूलता नहीं है, सब करता है। छठ पूजा का महिमा ही बहुत भारी है। इस कढ़ाई में लौकी का सब्जी चढ़ा हुआ है और उधर कल खरना है, कोशिश करूँगी मैं कल खरना का वीडियो बनाने के लिए। अगर खरना का कल मैं वीडियो बना चुके, बनाऊँगी तो आप लोग प्लीज़ देखिएगा कल का वीडियो। ठीक।
ये मेरा चना का दाल बनने के लिए रेडी है। छठ पूजा का चना का चना का दाल। ये चावल है, अरबा चावल। आज के दिन अरबा चावल ही बनता है। देखिए, स्टार्ट हो गया मेरा खाना बनाना।